हेलो गार्स आपके सवक्षाता दो टा-फार्मिसिस सवर्ड में आज हम बात करेंगे एक ने टॉपिक के बारे में जैसा कि मैंने बताया था कि आपको टॉक्टर ऑफ फार्मिसी के बारे में बहुत कुछ मैं बताऊंगा और हेसे से को बनके आएगा मैंने फर्श्टे के बारे में आपको बताया है कि उसमें क्या होता है क्या सूपसी बनकर आएस की है hon aldida को आप सिभिप केया आपको कि क्या मैंने बताया था आपको उसमें क्या क्या चीजी आपको जो है आपके recording जो है समझाई थी तो आज जो है हम doctor of pharmacy के second year के बारे में बात करेंगे और नए नए चीज़ों के बारे में इसमें भी मैं बताऊंगा आपको और इसमें बहुत सारे important जो है topics हैं, words हैं और बहुत सारे से subject हैं जो कि बच्चे हमेशा confused होते हैं, ठीक है, तो उसके बारे में हम यहाँ पर detailed बात एक बार कर लेते हैं, तो देखिए, फ़र्शा फाल यहाँ पर जो है second year का subject हम लोग बात कर लें, तो यहाँ पर doctor of pharmacy के second year के subject में आपके पूरे six subject आपको पढ़ने होते हैं, जिसमें कि आपका बहुत ज़्यादा advance और बहुत ज़्यादा important हो जाता है, ठीक है pathology, second आपका आता है pharmaceutical microbiology, third जो है आपका आता है pharmacology and phytopharmaceutics, fourth है आपका pharmacology first और next आपका community pharmacy और जो last में आता है आपका pharmacotherapeutics first जिसको PCT या PT अलग रग नाम उसे जो है अलग होगारते हैं, ठीक है इसमें देखिए, इसमें हम बात करनें पहले book की तो इसमें जो पहला subject हमारा आता है इसमें बहुत सारे इस्टेंट्ड्ट्स होते हैं कि कौन सी बुक पढ़ए कौन सा जो है priority दे बुक को क्या हमारे से लेबर्स में कितना effort होगा तो देखिए इसके लिए जो है अभी तक एक effect book जो है आपको pharma profession में नहीं देखने को मिलता है तो आपको इसके लिए कुछ ऐसे book हैं जो की हैं पर वही छोटी इसी books जो आती हैं different publication की जासा की आप जानते हैं तो वह आपको available हो सकती है पर यहां पर जो है कुछ medical professional की book है जो कि हमार में भी लगती है और यही जारतार लोग student पढ़ते हैं ठीक है तो इसमें देखिए कौन-कौन से book जो इसमें पढ़ा जाता है तो इसमें देखिए पहला जो है आपका आता है हर्स मोहन की book तो यह हर्स मोहन की book जो है धुल्षप टर्फर्ड करते हैं यहां पर जो है वी फार्म की हो कि यहाँ दॉक्न की फार्मेशी या फाम-डी की फ्यूंट हो इस बुक को भी प्रिफर करते हैं जैसा कि आपका स्क्रीन पर सो कर रहा होगा ठीक है उसके बाद जो आता है next book जो है Robinson की आती है इसमें भी जो है different different book आती है अलग-अलग volume की आती है तो जारता जो इस डेंट होते है इस डेंट consulted जो book होती है इस डेंट consulted वो उस prefer करते हैं before में और family में भी जो है इसके अलग-अलग volume में आपकी efficacy को उपर depend करता है आप कितना knowledge gain कर सकते हैं ठीक है उसके बाद जो आता है next जो हता है rover and walker की book आती है guys यह PCT की book होती है इस book को आपको purchase करना ही करना है ठीक है तो मैं आगे बताऊंगा तो अभी दो यह important book है जो कि मैंने आपको बताई है हर्स मोहन की और ओविंसन की जो सबसे अधिक चलती है ठीक है यह funnel writer है इसी की book जो है ज्यादा तर prefer की जाती है एक book और आती है ठीक है जग्गी की जो कि Indian writer है और Pharma Profession की book है और मुझे खास तोर से बहुत अच्छी लगी और उसको जो है मैंने purchase भी किया था यह रहा हूँ book जिसको आप prefer कर सकते हैं और इस book में जो है आपको दिख रहा होगा और यह book जो है मैंने purchase की ती जिसमें की बहुत सारी चीज़े आपको देखने को मिलती है यह अमरतेस्वर सिंग जग्गी की book है और इसको जो है मैंने read की है अच्छी book है और family के लायक है तो आप इस book को भी prefer करते है अच्छी book है इसमें और इसमें बहुत सारी चीज़े मिलती है आपको जो आपके लेबल की है और आपको understanding को और बढ़ाती है ठीक है पैतो फिजिलोजी को लेकर तो इस book को आप देख लीजे यह रही और इसको मैं close दिखा देता हूँ इसके page भ आते हैं बलब प्रकासन जो अच्छी book यह भी निकालती है ठीक है cbs onamam ho गया ठीक है अच्छी राइटर्स की बुक जो है बलब प्रकासन को दोवार आती है अनके जेन हो गया ठीक है तो यह अच्छी यह बुक भी अच्छी quality की होगी तो आप मैं यह आप चाहां तो यह book prefer कर सकते हैं मुझे पता नहीं थी बाद मुझे यह एस बोंते सा कर सकते हैं बाद मुझे वी पता चली फाम बी लिवे हुझाthank बाकी रही तो आपकी दो यह हर्स मुहन और ऑबिंसन जो मेडिकल व्चेंट के पढ़ते हैं जरब भी फो ममें भी उता है और फोंडी में बात होती है तो इसमें भी बहुत सारे चीजें हैं कि अलग अलग बुक्स आती है अभी तक कोई पर्टिकल राइटर की बुक नहीं है जो फार्मा फिल्ड में जो लिखा हो बहुत ही इसे बुक तो छोटी वाली आई रही है ठीक है पर मुझे अभी तक तो ऐसा कोई अभी तक मेरे ने जरू में नहीं लगा कोई अच्छी उतनी बुक है कोई कि सम्में कुछ ना कुछ कमिया है को कि वो भी क्या करते हैं इन्हीं डिफेंस बुक से ही निकालकर और इंटरनेट स चैनले तो प्रेफर कर सकते हैं आपको अच्छी लगती है ठीक है पर मैंने जो प्रिफर की थी वो प्रेस काड की थी ठीक है अभी फर्म में और अने अर्यचार थी ठीक है यह पुर्ण हो को पूरी चीज़ नहीं मिलेगी सब थोड़-थोड़़ी मिलेगी तो आप यहां क जाके इसको purchase बना की देख लीजिए एक बार और notes बना लीजिए मैंने खुद notes बनाए थी ठीक है और यदि आपको कहीं से भी दूसरे content मिलते हैं नेट से तो वहां से भी prefer कर सकते हैं एक गाइस और आपको एक चीज़ और बता दूँ कि यदि आप पैतो अच्छी एक चैनल है जिसको आप prefer कर सकते हैं Osmosis नम का ठीक है मैंने खुद उससे पड़ी है ठीक है बहुत ही जब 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 चैनल है वह और यदि understanding आपके अच्छी है तो उस चैनल के मादन से भी आच्छी deep knowledge ले सकते हैं ठीक है तो आपको एक basic चीज़े समझ में आ है तो इसमें सबसे best जो बुक है इंडिया राटर की सी के कोकाते है ठीक है कोकाते जो है बहुत important बुक होती है फिर एक को foreign written की इवान की बुक आती है ठीक है तो मैंने ये बुक प्रफर्ग की थी और आपको जो है दूसरी बुक यहीं मिलती है इस से related तो आप उसको प्रफ बुक है वह है कम्यूटी फार्मेसी की तो कम्यूटी फार्मेसी में जो है आपकी डीफ फार्म की बुक आती ही बहुत ज्यादा चलती है और बहुत ही जब्दस लिखी होई है उसको वह दीफार में एक सब्जेट था 1991 में जब इनकी सिलबस बनी थी तो DSVM उनका एक लिखी होई है तो आप चाहें तो इस बुक को प्रफर कर सकता है यह मतले की डीफार्म लेवल पर है डीफार्म बीटेंड प्लस टू के बाद ही होता है तो वहां पर भी बहुत सारी नॉलेज्ज आपको देखने को मिलती है देखिए जो पुराने रैटर्स की बुक होती है और जो अपडेट होके आती है तो और ज़्यादा बढ़ियां होती है तो मैं हमें से चाहूँगा कि जो पुराने रैटर हैं इस फिल्ड में 20 साल से पढ़े हुए हैं उन रैटर्स की जल्दी आप बुक पकड़िए जिसके कारण आपको अंडेस्टेंडिंग बहुत अच् जहां पर आपको लगता है कि अच्छी लिखी हुई है तो प्रिफर्ट करेगा और मैं ज्यातर इनी की बुक को प्रियाइटिस दूँगा कि नैइस पार्ट करें तो PCT की तो PCT की बुक जो होती है हम सब ही जानते है कि कोनजी इंप्बार्टेंट है छाण चलती हैय एक तो आती ही डिपीरों की ठीक है जो की आपके स्क्रीन पर दिख रहा होगा और जो दुसरी बुक आती है, वो आती है आपकी Robert and Walker की ठीक है, ये भी आपकी स्किम सो कर रहा होगा और ये Robert and Walker बहुत ही जबरदस बुक है, डीपिरो भी बहुत ही जबरदस बुक है, दोनों ही बुक जो है जो डॉक्टर फार्मिसी के स्ट्टेंट होते हैं, वो प्रिफर करते हैं ठीक है, मैंने Walker की बुक को ज़्यादा पढ़ा है ठीक है, तो इसमें भी जो है डीपिरो में एक रिफरेंस बुक आती है, जो कि च्वाइस होती है कि कैसे वो रिफरेंस बुक को यूज करते हैं और कैसे लिबरी में कौन से भी बुक होती है जिसको प्रिफर करके स्टेडी अपनी करते हैं तो यह सारी रही और इस सब चीजों में आपको यदि कुछ भी अच्छा लगा हो तो इसमें कमेंट बाक्स में पुछ सकते हैं यदि आप फेस्बूक चैनल पर ने चुड़े हैं और टुटर पर ने चुड़े हैं तो जाकर वहां पर फालो कर लिए ठीक है वहां पर फार्मेसी रिलेक्टेट चीजे आपको मिलती रहती है फिर भी आपको यहीं इसमें कोई रिलेक्टेट कोई प्रॉलम है तो आप कमेंट बाक्स में पुछें मैं इसका अंसर जरूर दूँगा फिर मिलेंगे नए वीडियो के साथ थैंक यू